तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। तो दोस्तों यार, क्या आप भी अपना Snapchat अकाउंट का आईडी और पासवर्ड को भूल गए हैं और आप फिर से Snapchat पर Login करना चाहते हैं और आप Login नहीं कर पा रहे हैं, तो ये वीडियो आप ही के लिए है। क्योंकि दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप अगर अपना Snapchat अकाउंट का आईडी और पासवर्ड को भूल गए हैं तो आप फिर से Snapchat पर Login कैसे कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
तो दोस्तों इसके लिए सिंपल से आपको अपना Snapchat ऐप को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो आपको सिंपल से यहाँ पर Login के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो आप यहाँ पर अपना आईडी और पासवर्ड याद नहीं है तो आपको सिंपल से यहाँ पर forgot your password के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। तो आप जैसे ही क्लिक कर लेते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो आपको सिंपल से यहाँ पर वी आई ए फ़ोन के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर ऑटोमेटिक टाइप होकर आता है, तो आपको यहाँ पर टाइप नहीं करना है। अगर यहाँ पर टाइप होकर नहीं आता तो आप यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर को टाइप कर लेना है। टाइप करने के बाद दोस्तों अब आपको सिंपल से यहाँ पर नीचे में एक सबमिट का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको इसमें क्लिक कर लेना है। तो आप जैसे ही सबमिट के ऑप्शन में क्लिक कर लेते हैं, आपके मोबाइल नंबर पे एक छः अंक का कोड आएगा और यहाँ पर ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है रीसेट पासवर्ड। तो आप यहाँ पर पासवर्ड में आप जो अभी नया पासवर्ड बनाना चाहते हैं, आपको यहाँ पर उस नया पासवर्ड को टाइप करना है और यहाँ पर कंफर्म न्यू पासवर्ड में आपको फिर से उसी पासवर्ड को टाइप कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना नया पासवर्ड टाइप कर लेता हूँ। तो आपको यहाँ पर मिनिमम आठ कैरेक्टर का पासवर्ड टाइप करना है। तो चलिए मैं यहाँ पर टाइप कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आप जो यहाँ पर ऊपर में पासवर्ड को टाइप किए, फिर से आपको यहाँ पर उसी पासवर्ड को टाइप कर लेना है। टाइप करने के बाद दोस्तों अब आपको सिंपल यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। तो आप जैसे ही सबमिट के ऑप्शन में क्लिक कर लेते हैं, आपके सामने यहाँ पर आपका Snapchat का यूज़र नेम आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर पासवर्ड के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद अभी जो आपने पासवर्ड को बनाया, सिंपल से आपको यहाँ पर टाइप कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर उस पासवर्ड को टाइप कर लेता हूँ। टाइप करने के बाद सिंपल से आपको यहाँ पर Login के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है।
तो आप जैसे ही Login के ऑप्शन में क्लिक कर लेते हैं, आपके सामने आपका Snapchat का अकाउंट फिर से Login होकर आ जाएगा।
तो दोस्तों आप भी कुछ इस तरीके से अगर अपना Snapchat अकाउंट का आईडी और password को भूल गए हैं तो फिर से Login कर सकते हैं, बहुत ही आसान है। तो thank you दोस्तों, मिलते हैं किसी ऐसी नॉलेज वाली के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।